नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Atul Maurya. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप UP Police Constable का जो फॉर्म भरा था उसका आप Registration Number अपने Gmail में कैसे खोज सकते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आप अपना Gmail ऐप या फिर अपने कंप्यूटर में Gmail अकाउंट ओपन कीजिए अपना। आपको वही Gmail अकाउंट ओपन करना है जो आपने UP Police Constable का फॉर्म भर रहे थे, आपने जो ईमेल आईडी दिया था वो अकाउंट आपको ओपन करना है। अकाउंट ओपन करने के बाद आप सर्च में टाइप करेंगे U P P R P B लिखकर सर्च कीजिए। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर कैपिटल लेटर में U P P R B का एक ईमेल आ जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब देख सकते हैं यहाँ पर जब आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर रहे थे UP Police Constable का, तब आपको ये मैसेज आया होगा और इस मैसेज में आप देख सकते हैं आपका नाम दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं your registration number के सामने यहाँ पर आपका Registration Number दिख जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने Gmail अकाउंट में अपने UP Police Constable का Registration Number खोज सकते हैं। दोस्तों आपको बता दूं, आपने अगर अपने Gmail पर जो भी ईमेल आते हैं उन्हें डिलीट पूरा कर दिया होगा तब आप नहीं खोज पाएंगे, याद रखिएगा इस बात को। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं आपको एक दूसरे वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।